Welcome back नाज़रीन, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं जी Good Morning SafeCity. और जुबैर, इस सेगमेंट में ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको आज आज हम डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे स्पेशली जो आपके बच्चे हैं, जो मासूम फूल हैं, उनकी हिफाजत को हम किस तरह से मेक श्योर करें, किस तरह से हम अपने बच्चों को गाइड कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं जो सूरत हाल आसपास हमारे चल रही है, हमारे बच्चे भी महफूज नहीं हैं। सो बच्चों को आइडिया होना चाहिए कि कौन उनका अपना है, किस तरह से उनको अकेले भी कोई बच्चा जा रहा है तो ही और she knows के किस तरह से उसको पता हो कि कौन स्ट्रेंजर्स हैं, कौन से बुरे लोग हैं, कौन से अच्छे लोग हैं। सो ये एजुकेशन जो है ना, ये घर पे बच्चों को देना बहुत ज़रूरी है, स्पेशली पेरेंट्स के हवाले से। इस पर भी बात करेंगे। प्रोग्राम में आज हमने मदऊ किया है, हमारे साथ मौजूद हैं Rashida Qureshi मिस हैं जी, social activist, उनको प्रोग्राम में welcome कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम।
Thank you, वालेकुम अस्सलाम।
मैं first of all a very warm welcome in our show.
Thank you,
आपने अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी में से थोड़ा वक्त निकाला, उसके लिए बहुत शुक्रगुजार हैं हम।
thank you so much, it's pleasure for me, thank you.
अच्छा <laughs> अच्छा मैम, मेरा पहला सवाल ये है कि बेसिक क्वेश्चन है कि बच्चों की हिफाजत कैसे मुमकिन है?
देखिए, बच्चों की हिफाजत के लिए कोई एक यार्ड नहीं है कि आप कहेंगे कि हाँ ये काम कर दो तो बच्चे महफूज हैं।
महफूज होना, बिल्कुल।
सो मल्टीपल टीयर्स हैं जिसको आपको फॉलो करना पड़ेगा, जिसमें पेरेंट्स का किरदार भी आएगा, बच्चों का अपना किरदार भी आएगा, कम्युनिटी का किरदार भी आएगा, उसातिज़ा भी आएंगे, और उसके बाद जो है वो हुकूमती सतह पे जो है वो कुछ इनिशिएटिव्स, कुछ प्रोग्राम्स जो हैं वो उनको सपोर्ट कर रहे होंगे, तो तब जाके आप बच्चों को जो है वो महफूज बना सकते हैं। सबसे पहले चूंकि वो कहते हैं ना कि तरबियत जो है वो घर से शुरू होती है, तो बेसिकली जो वाक़यात इस तरह के होते हैं, क्योंकि हमने हम शायद कहीं ना कहीं अपने बच्चों को ये सिखाना, ये बताना, ये तरबियत करना उनकी भूल गए हैं, या हमने हम इतने मसरूफ़ हो गए हैं अपनी ज़िंदगी में और अपने और इवन वो अपने बच्चों के लिए ही है ना, अपने उनके लिए जो है वो बेहतर ज़िंदगी उनको देने के लिए जो है वो इतने मसरूफ़ हो गए हैं कि हम उन्हीं को क्या सिखाना था, हमने उनको क्या बताना था, हम वही भूल गए। सो बच्चों को ख़ुद उन्होंने कैसे अपनी protection करनी है, अगर वो खुदा न खास्ता किसी भी ऐसी सिचुएशन में जो है वो जाते हैं जिसमें जो है वो उनको कोई ख़तरा हो सकता है, तो उनको सिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एज अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन जो बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इसमें फोकस मैं ज़्यादा करूँगी एज अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन कि बच्चे की जितनी उम्र है उस उम्र के लिहाज से उसको जो है वो इंफॉर्मेशन जो है वो दी जाए ताकि वो ख़ुद की हिफाजत कर सके। पेरेंट्स का बिहेवियर बच्चे के साथ जो है वो बड़ा ज़रूरी है कि आप जो है वो एक डर का आपका रिश्ता है या फिर आपका एक फ्रेंडली है, एक एहतराम का, एक दोस्ताना आपका जो है वो पेरेंट्स के साथ ताल्लुक़ है, ताकि बच्चे के साथ अगर कोई इस तरह का क्या नागहानी वाक़या कोई जो है वो होता है तो वो शेयर कर सके।
वो जो एक फ्रेंडली आपका आपस में होना चाहिए, रवैया होना चाहिए, बिल्कुल।
उसके बाद फिर बच्चा जो है वो निकल के कम्युनिटी में जाता है, स्कूल जाता है, तो उसातिज़ा की तरबियत, उनकी ट्रेनिंग भी इस तर्ज पे होनी चाहिए कि वो बच्चे को बता सकें कि सही क्या है, good क्या है, bad क्या है, कौन आपको जो है वो हाथ लगा सकता है, कौन किससे आप बात कर सकते हैं, क्या मेजर्स हैं जो आपको लेने हैं अगर कोई आपको जो है वो परेशान करे या तंग करे। और फिर उसके बाद ऑफ कोर्स awareness कम्युनिटी सतह पे, awareness हुकूमती सतह पे, गवर्नमेंट जो है वो कुछ इस तरह के इनिशिएटिव ले, क्योंकि अब देखिए जो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस हो गई, पेरेंट्स हो गए, उसातिज़ा हो गए, वो एक लिमिटेड सतह पे जो है वो अवेयर कर सकते हैं ना, अपनी अपनी कम्युनिटी के अंदर कर सकते हैं।
बिल्कुल
लेकिन जब हुकूमती सतह पे जो है ये चीज़ें जो है वो चल रही होंगी तो फिर एक वाइडर awareness जो है वो मैस awareness कैंपेन की बहुत ज़्यादा जो है वो ज़रूरत है, और इस तरह की पॉलिसीज़ की, इस तरह की इनिशिएटिव की ज़रूरत है कि बच्चों को जो है वो महफूज बनाया जा सके।
सही। अच्छा मिस, मुझे ये बताइएगा कि अक्सर हम ये देखते हैं कि आ, हमारे यहाँ ख़वातीन जैसे किसी पार्क गई हैं या किसी मार्केट गई हैं, सो आ, अपनी मसरूफ़ हैं अपनी कुछ ज्वेलरी लेने में, मैचिंग दुपट्टा लेने में, तो हम बच्चों की इतनी केयर नहीं कर रहे होते, बच्चा कहीं आसपास इधर उधर हो जाता है, या फिर ये बहुत दफ़ा देखा जाता है कि हम अपने नेबर्स के यहाँ अपने बच्चे को ड्रॉप कर देते हैं। सुबह ही मेरी एक डिस्कशन हुई थी तो उसमें बताया गया कि एक छोटे से बच्चे को नेबर में दे दिया गया और ख़ुद खातून कहीं चली गई। सो ये इस हवाले से आप क्या कॉमेंट करना चाहेंगी, नाज़रीन को क्या गाइड करना चाहेंगी कि ये अमल कैसा है, कि गलत फेल है, ऐसा नहीं करना चाहिए आपको?
देखिए, बच्चे का ख्याल रखना जब वो अपना ख्याल खुद नहीं रख सकता, उस उम्र तक नहीं पहुंचा है जब वो अपना ख्याल रख सके, वो अल्टीमेटली पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी है और वो आप किसी और के जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी पे नहीं डाल सकते हैं।
डेफिनेटली
सो आपको खुद ही उसकी हिफाजत जो है वो करनी है। बच्चा जो है, ज़रूरी नहीं है कि बच्चा अगर मार्केट में गया है तो वहीं पे कहीं अगर इधर उधर हो गया तो वो गैर महफूज है। बच्चा वहाँ पे भी महफूज हो सकता है अगर किसी अच्छे इंसान के हाथ में जो है वो लग गया। बच्चा अगर गैर महफूज है तो वो घर में भी गैर महफूज हो सकता है, वो मार्केट में भी गैर महफूज हो सकता है, वो नेबर के घर जिस जिस तरह से आपने बोला उनके घर भी गैर महफूज हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि आपने बच्चे को बताया नहीं है कि कौन सी चीज़ आपके लिए गैर महफूज है, कौन सी चीज़ आपके लिए गलत है।
सही।
सो, इस तरह से अगर कोई आपके साथ बिहेव करेगा तो आपने जो है वो बताना है और वो सही नहीं है, उसके लिए आपने आवाज़ उठानी है, रेजिस्ट करना है। सो पेरेंट्स जो हैं वो ही जिम्मेदार हैं कि उन्होंने बच्चा जब तक खुद अपनी हिफाजत नहीं कर सकता वो अपनी उसकी हिफाजत जो है वो करें, उसको गाइड करें।
ठीक है, उसको गाइड करें, उसके अकॉर्डिंगली
ऑफ
मैम,
प्रॉपर।
कोर्स
सबसे इम्पॉर्टेंट सवाल जिसका आपने ज़िक्र अपने इंट्रोडक्शन में भी दिया, इसको मैं थोड़ा चाहूँगा आप इन डिटेल बताएं कि बच्चे को good touch और bad touch बताना कितना ज़रूरी है।
और किस तरह से पेरेंट्स उनको समझाएं कि बच्चा बता सके कि मेरे साथ ये हुआ है।
बिल्कुल, देखिए इसको हम जो है ना वो मुख्तलिफ एजेस में डिवाइड करते हैं, ठीक है। बच्चे की जो पहली पाँच साल तक का, तीन से पाँच साल कह लें, वो जो एज होती है बच्चे की वो बहुत मासूम, उसको एज सच कोई चीज़ उस तरह से बहुत बड़ी बड़ी बातें नहीं कर सकते। इसीलिए मैंने स्टार्ट में ही कहा कि एज अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन। सो शुरू में आप सिर्फ बच्चे को जो है, अच्छा इससे पहले आपने कहा good touch bad touch, तो मैं आपको बताती चलूँ कि there are three types of touch.
Three type of touch,
Three types of touch. एक को हम कहते हैं good touch, अच्छा हाथ लगाना, bad touch बुरा हाथ लगाना, and the third type is secret touch, छुप के
ठीक है।
secret touch.
हाथ लगाना।
अगर कोई बच्चे को प्यार करता है, हग करता है, जिससे बच्चे को जो है वो एक protection की फील आती है, बच्चे को एक प्यार की फील आती है, आ, उसको जो है वो अनकंफर्टेबल जो है वो नहीं होता। तो जैसे पेरेंट्स हग करते हैं बच्चे को, या दादा दादी नाना नानी जो है वो सर पे प्यार देते हैं या माथे पे प्यार करते हैं, बकअप कर लेते हैं, टीचर्स जो है वो शाबाश देते हैं, सो उसको हम good touch कहते हैं, जिससे बच्चा जो है वो अच्छा महसूस करता है।
जैसे बकअप कर लेते हैं कुछ इस तरह से, बिल्कुल ठीक है।
Second one is bad touch. Bad touch is something कि जब आप कोई बच्चे को मारता है, ठीक है, थप्पड़ मार दिया, धक्का दे दिया, बाल खींच लिए, जिससे बच्चे को तकलीफ हुई है, जिससे उसको चोट लगी है, उसको जख्म आया या कुछ भी इस तरह से उसको तकलीफ हुई है, उसको अच्छा नहीं लगा, उसको बुरा लगा।
यानी बच्चे को तकलीफ हुई, सही,
So the third one is secret touch. और सीक्रेट टच वो है जिसकी हम बात कर रहे हैं, जो कि जब आप बच्चे को बता रहे होंगे तो अगर आप बच्चे को ये तीन टाइप की टच बताएंगे तो वो बहुत आराम से जो है वो डिफ्रेंशिएट कर सकता है कि ये कौन से वाला टच है, क्योंकि bad touch में और सीक्रेट टच में ना वही डिफरेंस है।
कि कौन सा वाला है, ठीक है,
अगर मिसाल के तौर पर एग्जांपल एक जो है वो आपको दूंगी कि एक बच्चा आपके पास आया है और उसने कहा है कि मुझे फलां ने जो है वो bad touch किया है, तो you need to ask her और हिम कि कैसे, ठीक है, आपको क्या किया है उन्होंने, कैसे किया है उन्होंने।
कैसे किया है, हम्म,
तो फिर वो बच्चा शायद आगे से अगर उसको जो है वो सीक्रेटली टच किया गया है या अनअप्रोप्रिएट जो है वो इनअप्रोप्रिएट टच किया गया है तो वो शायद आपको बता नहीं सकेगा, तो वो फिर आपको पूछना पड़ेगा। तो अगर आपने उसको ये बताया हुआ है कि अगर कोई आपको छुप के हाथ लगाए और आपके ये बॉडी पार्ट्स हैं जो कि आपके अपने हैं, जिनको कोई नहीं देख सकता, इतना बताना बच्चे के लिए काफ़ी है कि ये सीक्रेट है, ये अगर कोई आपको छुप के हाथ लगाएगा और ये कहेगा कि ये बात किसी को नहीं बतानी, तो वो बात आपने हर हाल में जो है वो बतानी है।
सही, सही,
हम्म
तो छोटे बच्चों को तो ये बताना बहुत काफ़ी है कि जो बात जो सीख जो कहेगा कि मेरा और ये आपका सीक्रेट है, आपने किसी को नहीं बताना, तो आपने वो बात लाजमी लाजमी जो है वो बतानी है।
डेफिनेटली आके अपने पेरेंट्स को बतानी है। अच्छा, इसमें सीसीटीवी कैमरास क्या रोल प्ले कर सकते हैं? टेक्नोलॉजी का दौर है और घरों के बाहर या दाखिली खारजी रास्तों पे क्या समझती हैं आप कि ये कितने ज़रूरी हैं लगाना इनको, गवर्नमेंट पॉइंट ऑफ व्यू पे भी और इसके अलावा भी लोग अपने स्ट्रीट्स में भी अक्सर लगा लेते हैं, ये कितना अहम रोल प्ले कर सकते हैं बच्चों की protection में?
देखिए, इसका अहम रोल तो आप वापस चले जाएं ज़ैनब मर्डर केस पे, कसूर में जो बहुत एक बड़ा इंसिडेंट जो है जैसे हाइप क्रिएट की हाइप क्रिएट हुई, तो वो बंदा जो पकड़ा गया वो उसी सीसीटीवी कैमरा की वजह से पकड़ा गया,
हुआ और उसके बाद काफ़ी हाइप क्रिएट हुई, डेफिनेटली बिल्कुल
हम्म
क्योंकि उसको साथ जो है वो ज़ैनब को जाते हुए जो है वो देखा गया था।
देखा गया था,
तो ये बहुत अहम रोल प्ले कर सकते हैं आ, उस इंसान को, उस दरिंदे को पकड़ने के लिए कि, और या फिर अल्लाह ना करे कि बच्चा जो है वो कभी किसी बुरे के हाथ में, इवन अगर बच्चा जो है वो गुम हो गया है या बच्चा नहीं मिल रहा है, तो अब भी आप उन कैमराज के ज़रिए देख सकते हैं कि वो किधर को निकला था, कहाँ से आ रहा था, किसके साथ जा रहा था।
सही,
सो सीसीटीवी कैमराज की जो इम्पोर्टेंस है उससे तो बिल्कुल भी कोई इनकार डिनाई नहीं कर सकता, इनकार
डिनाई नहीं कर सकते, सही,
अच्छा मैम, मुझे इस सवाल का जवाब दें कि बच्चों को मोबाइल फ़ोन नंबर्स अपने या अपने पेरेंट्स के, अपने भाई के या अपने किसी करीबी रिश्तेदार के और उसके साथ साथ घर का पता, ये याद करवाना कितना इंपॉर्टेंट है?
नहीं कर सकता है।
आप इसको समझती हैं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है?
सर बहुत इम्पॉर्टेंट है और ये वही है जब बच्चा जो है वो बात करना बातें करना शुरू हो गया है तो तब उसको अपना नाम, अपने फादर का नाम, अपने फादर का फ़ोन नंबर, वो कहाँ पे रहता है। बच्चों को अगर कोई बच्चा, आपने भी शायद नोटिस किया हो कि अगर समटाइम्स अगर कोई बच्चा गुमा हुआ मिलता है तो उससे पूछ पूछ के जो है वो आप थक जाते हैं, लेकिन उसको पता ही नहीं होता कि मेरे फादर का नाम क्या है या मैं कहाँ रहता हूँ, मैं घर में।
हम्म।
अगर आप पूछेंगे तो कहेंगे अच्छा आपके फादर का नाम क्या है, तो वो कहेगा बाबा, है मम्मा का नाम क्या है तो कहेगा मामा,
बाबा, एग्जैक्टली।
मामा।
तो नंबर तो पता ही, और घर में रहता हूँ मैं, तो वो इस तरह से।
और घर में रहता हूँ, घर में रहता हूँ, बिल्कुल ऐसे।
तो नाम नाम या ये ये सिक्योरिटी का सबसे बेसिक चीज़ है कि आप अपने बच्चे को जो है वो जो ख़ास तौर पे जो तीन से पाँच साल वाली एज ग्रुप है जिसमें बच्चा बातें करना शुरू हो जाता है, तो उस एज ग्रुप में आप लाजमी उसको अपने घर की कोई निशानी कि हमारा घर जो है वो ये शॉप है
काफ़ी कॉल्स ऐसी आती हैं मैडम।
यहाँ पे है
हमारे घर के पास, मतलब इस तरह की कोई एक आप रख सकते हैं उसके साथ। वालदैन का फ़ोन नंबर जो है वो आप उसको लाजमी तौर पे जो है वो याद कराएं, इंटरेक्टिव तरीके से ना, वो जिससे बच्चा जो है वो गेमिंग के ज़रिए बच्चा जो है वो सीख भी ले और बच्चा जो है वो महफूज भी हो, अगर खुदा ना खास्ता अगर कहीं उसको ज़रूरत पड़े तो वो किसी से शेयर भी कर सके।
किसी शौकिया तरीके से, किसी ऐसे ऐसे तरीके से जो बच्चा एंटरटेन, हाँ एग्जैक्टली। ये मेरे साथ भी एक इंसिडेंट हुआ था कि हम अभी आप जैसे बात करिए तो मैं शेयर करती चलूँ कि when I was like इसी थ्री टू फोर या four to five years old, मुझे अभी तक याद है, और मैं इसी तरह मदर के साथ मार्केट थी और ईद के दिनों में आपको पता है कि बहुत ज़्यादा रश होता है, सो मेरा हाथ छूट गया अपनी वालदा से और मुझे अपना नंबर नहीं याद था। मुझे इसी तरह जैसे आप बता रही हैं, मुझे नाम अपने वालिद का याद था या अपनी वालदा का याद था। अच्छा टाइम था, अच्छे लोग थे, किसी अच्छे शॉप वाले ने मुझे बिठा लिया। I was like, मैं बच्ची थी, रो रही थी और मेरी मदर ने मुझे ढूंढ लिया। और वो दिन क्या आज का दिन आया, my father इतने कॉन्शियस हो गए कि उन्होंने हर हर चीज़ हमें फिंगर tips पे याद करवा दी कि कभी खुदा ना खास्ता वही बात कि अगर आपके साथ हो जाए तो बच्चे को अपने घर का एड्रेस और अपना नंबर या वालिद का वो सब चीज़ें याद होनी चाहिए। कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लकीली अगर आप किसी अच्छे बंदे के हाथ लग जाएं तो वो तो नसीब वाली बात है ना।
हाँ, लकीली <laughs>
और जो इस वक्त दौर चल रहा है उसमें तो मेरा ख्याल है कि शायद आटे में नमक के बराबर है, कहीं कोई अच्छा इंसान मिल जाए।
देखिए हम ये आ, बिल्कुल देखिए हम ये समझते हैं कि शायद हमारे बच्चों को ख़तरा है, हमने बचपन से ही ना बच्चों को, हमने हमें भी हमारे अम्मा अब्बा ने यही सिखाया था और हम भी शायद यही सिखा रहे हैं कि किसी से कोई चीज़ लेके नहीं खानी, अजनबी के साथ नहीं जाना, अजनबी से बात नहीं करनी, अगर वो आपको अपने साथ बैठाए तो नहीं जाना। भाई अजनबियों से आपको इतना ख़तरा नहीं है जितना अपनों से ख़तरा है।
अपनों से खतरा, बिल्कुल
आप जो है वो ख़ास तौर पे जिनसी तशद्दुद के वाक़यात के अगर केसेस उठा के देखें और इनकी डेप्थ में जाएँ तो आपको पता ये चलेगा कि मोर देन सेवेंटी परसेंट जो हैं वो जानने वाले हैं और उसमें अपने बहुत इंटरनल फैमिलीज़ के लोग, उसमें एक्सटर्नल फैमिली के लोग, उसमें कम्युनिटी के लोग, उसमें टीचर्स आ जाते हैं, उसमें ऐसे लोग क्यों हैं? क्योंकि बच्चा उनके साथ कंफर्टेबल है।
कंफर्टेबल जाना
कंफर्टेबल
बच्चे को अगर वो कहेंगे कि आप बेटा आओ चलो हम वहाँ चलते हैं तो वो रेजिस्ट नहीं करेगा ना, वो आराम से जो है वो चला जाएगा, जानता है ये मेरे घर में आते हैं, मेरे बाबा के दोस्त हैं या मेरे भाई के दोस्त हैं या what ever.
जानता है, कंफर्टेबल है, ठीक है।
सो बच्चा आराम से जो है वो खुशी खुशी उनके साथ जो है वो चला जाएगा। तो ज़्यादा ख़तरा जो है वो उन लोगों से है जो जानने वाले हैं।
सही।
अजनबी तो बाकायदा प्लान करेगा किडनैप करने का, बच्चे को कहीं ले जाने का ज़बरदस्ती, और उसको ये भी डर होगा कि अगर बच्चे ने रोना शुरू कर दिया तो किसी को पता चल जाएगा।
किस तरह से बच्चे को बहलाए फुसलाए पता चल जाएगा।
सो, इसलिए बच्चे को जो है एम्पावर करना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि अगर कोई शख्स जो है वो भले वो जानने वाला है, बच्चे को ये तमीज़ नहीं हो सकती है कि ये तो हमारे अपने अंकल या आंटी हैं तो ये तो मुझे बिल्कुल, मैं इनके साथ तो कहीं भी जा सकता हूँ, मैं इनके साथ कहीं भी जा सकता हूँ, इनसे कुछ भी गिफ्ट ले सकता हूँ या कहीं भी बैठ के बातें कर सकता हूँ।
या इनकी इस वक्त नीयत ख़राब है। हम्म।
सो, बच्चे को ये पता नहीं है, ये बच्चे को आपने बताना है, बड़ों ने बताना है कि आप जो है आ, किस तरह से
सही।
अच्छा मैम, एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल, इसके बाद आप पैगाम दे सकती हैं इस कैमरे में इस शो के हवाले से, क्योंकि बड़ा इंपॉर्टेंट हमारा सेगमेंट है बच्चों के हवाले से कि बच्चों को इमरजेंसी नंबर इमरजेंसी नंबर्स जो होते हैं वो याद करवाना कितना ज़रूरी है और ये कितना इम्पोर्टेंट है वालदैन के लिए कि emergency numbers in that case mobile नहीं है या बच्चे को अपना नंबर याद नहीं है, ठीक है, वो किसी से अगर हेल्प कर लेता भी है कि मुझे मोबाइल दे दें, मैं वन फाइव डायल कर लूँ, या और कोई इमरजेंसी उसको सिचुएशन है, मेडिकल की सिचुएशन है, double one double two dial कर लूँ, तो ये बताना कितना ज़रूरी है?
अपने आप को रख सकते हैं। हम्म। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आप अपने बच्चे को सिखा सकते हैं, जिनमें सबसे पहली बात यह है कि आप बच्चे को बताएं, एक तो आपने बता दिया ना कि आपने किसी के साथ नहीं जाना, चाहे वो कोई भी हो, आपने पहले अपने घर में इन्फॉर्म करना है कि मैं फ़लाँ के साथ फ़लाँ जगह पे जो है वो जा रहा हूँ, मैं जा सकता हूँ या नहीं जा सकता हूँ, आपने इजाज़त लेनी है। फिर आपने जो है वो अगर कोई खुदा न खास्ता आपको ज़बरदस्ती आपके साथ करने की कोशिश कर रहा है तो बच्चों को ये चीज़ सिखानी है कि उन्होंने चीखना कैसे है। आप कभी एक्सपीरियंस कीजिएगा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बच्चों के साथ सेशन कराती हूँ तो बच्चे बहुत खुश होते हैं चीखे मार के,
हम्म,
हम्म।
तो वो उनको जब हम कहते हैं ना कि अपन जितनी ज़ोर से आप चीख सकते हैं ना चीखे, तो वो बहुत ज़ोर से चीखते हैं, तो
ठीक है।
वो खेल लगता है उनको।
फिर खेल लगता है। तो आप हम खेल में उनको सिखाते हैं कि आपने जो है ना इतनी ज़ोर से चीखना है अगर कोई आपको पकड़ेगा, या बच्चों को जो है वो काटने का बड़ा शौक होता है छोटे बच्चों को ख़ास तौर पे, तो आपने ज़ोर से जो है वो चक्की काटनी है, दंदी काटनी है आपने बहुत ज़ोर से अगर किसी ने आपको पकड़ लिया, या अगर आपके पास कहीं मिट्टी है तो मिट्टी पकड़ के आपने जो है वो डाल देनी है।
हम्म।
सो इस तरह की टेक्निक्स जो है वो तो आप बच्चों को सिखाएं।
सही।
उसके साथ साथ जो आपके इमरजेंसी नंबर्स हैं, जो पुलिस का नंबर है या SafeCity का नंबर है या child protection welfare bureau का नंबर है, सो जितने ऐसे नंबर हैं, मोस्ट वन फाइव बहुत ईजी है, वन फाइव तो आ, मतलब हर बच्चे को याद हो सकता है ना, उसमें तो कोई मुश्किल ही नहीं है।
मोस्ट इंपॉर्टेंटली वन फाइव आप बच्चों को बताएं। सही।
तो वो नंबर उसको पता होना चाहिए आ, कि वो किसी से अगर हेल्प लेता है, और ये बच्चे को पता होना चाहिए कि उसको जो है अगर कहीं पे कोई आ, लोग नहीं है और अकेले में कोई ले गया तो उसको कोशिश ये करनी है कि वो वहाँ से भाग के जो है ना किसी ऐसी जगह पे जाए जहाँ पे रश है, ज़्यादा सा
अच्छा, पब्लिक गैदरिंग है।
सही।
पब्लिक गैदरिंग है, ज़्यादा सारे लोग हैं।
मैम कोई लास्ट
अच्छा एक सॉरी टू कट यू, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मेरे जहन में आई तो मैंने कहा आज आप आई हुई तो मैं आपसे पूछूं कि हिफाजत के साथ साथ बच्चों की आज़ादी आप क्या समझती हैं कितनी ज़रूरी है? क्योंकि यहाँ पे बच्चे अक्सर हमसे शिकायत करते हैं कि आप हर चीज़ की रिस्ट्रिक्शंस लगाई जा रही हैं, घर में रहना है तो मामा कह रही हैं फ़ोन भी यूज़ नहीं करना, बाहर नहीं जाना, तो बच्चे की आज़ादी भी कहीं ना कहीं स्पॉइल हो रही है। इसको आप क्या समझती हैं, हम किस तरह से इसको यकीनी बनाएं और इसको कैसे हम बच्चों को वो दे सकते हैं और कितनी ज़रूरी है?
देखिए, हम सोसाइटी में रहते हैं, हम इंसानों के बीच में रहते हैं, तो हम अपने बच्चों को जो है वो कैद करके नहीं रख सकते, पॉसिबल नहीं है।
हम्म, बिल्कुल,
और अगर आप इस तरह से बिल्कुल बच्चे को, तो वो लोगों से मिलना कैसे सीखेगा? एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जिसको शायद पेरेंट्स कहीं ना कहीं जो है वो इग्नोर कर देते हैं कि आपने बच्चे को समझाना है, डराना नहीं है। सो ये बात, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप बच्चे को ये कहेंगे कि उफ बाहर नहीं जाना, बाहर बहुत ख़तरा है, बाहर को पकड़ के ले जाएगा।
बहुत इंपॉर्टेंट चीज़।
देखिए, उस बच्चे ने उन्हीं लोगों के साथ इंटरेक्ट करना है, तो वो शायद अगर आप अभी से उसको ब्रॉटअप उसका ऐसे कर रहे हैं, लोगों से डरा रहे हैं, तो वो कल को एतबार कैसे करेगा?
और वो वीक हो जाएगा, बहुत ना,
वो वीक हो जाएगा, वो लोगों के साथ इंटरेक्ट कैसे करेगा?
नहीं कर पाएगा, बिल्कुल
उसको लगेगा सब लोग बुरे होते हैं। तो बच्चे को ये बताना कि नहीं, हर इंसान बुरा नहीं होता है, लेकिन कुछ बुरे लोग होते हैं या कुछ ऐसे लोग होते हैं जिससे आपको नुकसान पहुंच सकता है, तो उससे आपने खुद को ऐसे महफूज बनाना है।
सही,
जो हमने शुरू में बात की की थी ना पेरेंट्स, सो पेरेंट्स को वो जो ये जो आज़ादी वाली आप बात कर रहे हैं ना, देखिए पेरेंट्स को अपने बच्चों के साथ जो है वो क्वालिटी टाइम स्पेंड करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
बहुत ज़रूरी बात, बिल्कुल बहुत अच्छी बात की आपने,
हम ये भूल गए हैं कि जिनके लिए जो है वो हम पैसा कमा रहे हैं, वही उन्हीं को ही हम जो है वो इग्नोर कर रहे हैं और उन्हीं को हम वक्त नहीं दे पा रहे।
इग्नोर कर,
तो जो क्वालिटी टाइम होता है ना, मतलब इवन parenting में तो ये कहा जाता है कि अगर बाप और बेटा जो है वो क्वालिटी टाइम गुजार रहे हैं तो उसमें माँ भी ना आए, वो खुद जाके, मतलब आप जो है वो कोई वीक में एक दफ़ा कहीं बच्चे को, मैं कहती हूँ आप ना किसी महंगी जगह पे जाएं, आप जाके जो है वो एक कुल्फी खिला दें बच्चे को, पार्क में ले जाएं उसको, खुद लेके जाएं, ठीक है, उसके साथ खेलें, घर में खेलें। मोबाइल दे देना ये एक और ख़तरनाक चीज़ है, क्योंकि अब जो है वो ऑनलाइन एक्सप्लॉयटेशन और ऑनलाइन सेक्सुअल abuse जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो बढ़ गया है।
खतरनाक चीज़ है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा है।
और बच्चा आपका क्या देख रहा है, क्या सीख रहा है, आ, उस पर आपके पास तो इतना टाइम नहीं है चेक एंड बैलेंस का कि आप नज़र नहीं रख सकते।
आप हर वक्त नज़र नहीं रख पाते ना, बिल्कुल
सो आज़ादी सल्ब करना इसको नहीं कहूँगी, अगर वो पेरेंट्स जो हैं वो खुद बच्चे को जो है वो टाइम दे रहे हैं और उसका एक शेड्यूल इस तरह से बना रहे हैं कि वो ये फील ना करे कि मैं तो कैद हो गया हूँ।
टाइम दें, बिल्कुल। Thank you so much ma'am, thank you.
मैं वैसे पैगाम चाह रहा था कि मैडम इस कैमरे में कोई पैगाम दे दें,
ज़रूर मैम, ज़रूर।
या ऑफ कोर्स मेरी आ, बिल्कुल वालदैन से, उसातिज़ा से, कम्युनिटी से, हुकूमत से सबसे ये गुजारिश है कि हमें अपने बच्चों की हिफाजत के लिए जो है बच्चों को एम्पावर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
पैगाम दे दें कोई।
अपने बच्चों को सिखाएं कि अच्छा हाथ लगाना, बुरा हाथ लगाना और छुप के हाथ लगाना जो है उनमें क्या फ़र्क होता है। और अगर कोई खुदा ना खास्ता आपके पास साथ जो है वो इस तरह का बिहेव करता है, इस तरह का वाक़या पेश आता है, तो अपने वालदैन से ज़रूर शेयर करें। Thank you.
बहुत शुक्रिया मैम आपका। जी नाज़रीन, ये थी हमारे साथ Rashida Qureshi साहिबा, social activist थी, जिन्होंने बताया good touch bad touch के बारे में, कितने टाइप्स के टच होते हैं, बच्चों की परवरिश कैसे करें, किस तरह से बच्चों का ध्यान रखें, क्या क्या चीज़ें बच्चों को बताएं। तो ये था हमारा दूसरा सेगमेंट। अब हमें लेना होगा एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा, स्टे विद अस।